Good morning. देश विदेश के सभी दर्शकों का सक्सेस ग्रुप में बहुत बहुत स्वागत है। Board exam के परीक्षार्थियों के लिए बहुत अच्छी खबर है इस वीडियो में। देश भर के पंद्रह बोर्डों ने हाई स्कूल की परीक्षाओं को निरस्त कर दिया है और उत्तर प्रदेश भी बोर्ड की परीक्षाओं को निरस्त करने की तैयारी कर रहा है। उत्तर प्रदेश में 18 मई को हाई स्कूल के परीक्षार्थियों के हाफ ईयरली और प्री BORDS EXAMS के मार्क्स मांगे गए थे। जब वो सभी विद्यालयों के द्वारा उपलब्ध नहीं कराए जा सके तो अब कक्षा नौ के विषयवार अंक मांगे गए हैं, जबकि पिछले वर्ष कोरोना के कारण कक्षा नौ की परीक्षाएँ ही नहीं हुई थी, सभी को बगैर परीक्षा प्रमोट किया गया था। तो ऐसे में एक बड़ी दिक्कत आ रही है कि कक्षा नौ के या हाफ ईयरली के या प्री बोर्ड के मार्क्स किस तरह से अपलोड किए जाएं। फिर भी जहां जहां पर जिन विद्यालयों ने परीक्षा ली थी वहां पर उनके मार्क्स जो हैं वो अपलोड किए गए हैं और इसके लिए 24 मई तक का समय दिया है। तो यह भी निश्चित है कि उत्तर प्रदेश बोर्ड भी हाई स्कूल की परीक्षाओं को निरस्त करने वाला है। साथ ही साथ देश भर के 15 बोर्ड बोर्ड्स ने हाई हाई स्कूल के परीक्षाओं को निरस्त कर दिया है। तो ये है लेटेस्ट अपडेट। आइए जान लेते हैं इस संबंध में विस्तार से पूरी खबर। ये जानकारी अपने सभी साथियों को जो हाई स्कूल में अपीयर होने जा रहे थे उनको सूचित कर दीजिएगा, शेयर कर दीजिएगा। चलिए वीडियो शुरू करते हैं। तो ये है लेटेस्ट अपडेट। कोरोना महामारी के कारण अब तक सीबीएसई, सीआईएससीई के अलावा पंजाब, उड़ीसा, हरियाणा, गुजरात, छत्तीसगढ़, जम्मू कश्मीर, तेलंगाना, उत्तराखंड, छत्तीसगढ़, हिमाचल प्रदेश, मध्य प्रदेश, महाराष्ट्र, तमिलनाडु बोर्ड अपनी हाई स्कूल की परीक्षाएं निरस्त कर चुका है। तो ये पंद्रह राज्य प्लस सीबीएसई और सीआईएससीई इन सभी ने हाई स्कूल की परीक्षाओं को निरस्त कर दिया है। बारहवीं की परीक्षा अभी पोस्टपोन की गई है, जबकि तमिलनाडु ने दसवीं और बारहवीं दोनों ही परीक्षाएं निरस्त कर दी हैं। तमिलनाडु में हाई स्कूल और इंटरमीडिएट दोनों ही एग्जाम्स को कैंसिल कर दिया है। पंजाब बोर्ड ने आंतरिक मूल्यांकन के आधार पर हाई स्कूल की निरस्त परीक्षा का परिणाम मंगलवार को जारी भी कर दिया।
बिहार बोर्ड अपनी परीक्षा करा चुका है। राजस्थान, हिमाचल प्रदेश, झारखंड, असम, गोवा, पश्चिम बंगाल आदि के राज्य के बोर्डों ने परीक्षाएँ स्थगित की हैं। अभी वहाँ पर परीक्षाओं को निरस्त नहीं किया गया। आंध्र प्रदेश, कर्नाटका, असम, अरुणाचल प्रदेश, राजस्थान आदि राज्यों ने पूर्व में निर्धारित कार्यक्रम के अनुसार परीक्षा लेने का निर्णय लिया है। गौरतलब है कि UP Board छमाही और प्री बोर्ड परीक्षा के आधार पर दसवीं के लगभग 30 लाख परीक्षार्थियों को प्रोन्नत करने के विचार करने के साथ ही अन्य विकल्पों पर भी मंथन कर रहा है। गुजरात बोर्ड की तरह सभी बच्चों को सीधे प्रमोट करने, स्कूल के पिछले तीन साल के रिकॉर्ड के आधार पर औसत परीक्षा फल देने या फिर इंटर के साथ HIGH SCHOOL परीक्षा कराने का भी विकल्प खुला है। हालाँकि अंतिम निर्णय शासन को भी लेना है। तो इस तरह से उत्तर प्रदेश में भी जो है HIGH SCHOOL की परीक्षाओं को निरस्त करने का ही फाइनली डिसीजन लिया जाना है। तो इस तरह से लगातार दो बार प्रोन्नति का मौका मिलेगा। बोर्ड ने HIGH SCHOOL के छात्र छात्राओं का नवीं का रिकॉर्ड मांगा है, लेकिन बड़ी संख्या में ऐसे स्कूल हैं जहां पिछले साल भी कोरोना महामारी के कारण नवीं की परीक्षा नहीं हुई थी और शासन के आदेश के क्रम में कक्षा नौ के छात्र छात्राओं को प्रोन्नत भी कर दिया गया था। प्रमुख सचिव आराधना शुक्ला ने 13 अप्रैल 2020 को लॉकडाउन के कारण असाधारण परिस्थितियों एवं शैक्षणिक सत्र को नियमित किए जाने के उद्देश्य से कक्षा छः, सात, आठ और नौ और ग्यारह, ये पिछले साल की बात है, तेरह अप्रैल 2020 को आदेश किया था कि छः, सात, आठ, नौ और ग्यारह के सभी छात्र छात्राओं को अगली कक्षाओं में प्रोन्नत करने का आदेश दिया था। तो जो छात्र पिछले साल नवीं कक्षा में प्रोन्नत किए गए हैं उनकी लिखित परीक्षा या प्रोजेक्ट कार्य का परिणाम मिलना नामुमकिन है। सीबीएसई और सीआईएससी के अलावा कई राज्यों ने निर्णय ले लिया है। UP Board ने शासन को रिपोर्ट भेज दी है, जल्द निर्णय हो जाएगा। परीक्षा निरस्त करने के अलावा अन्य विकल्पों पर भी विचार कर रहा है बोर्ड। अब प्रश्न आता है बारहवीं की परीक्षा को।
तो अभी तक दसवीं की परीक्षा को लेकर UP Board समेत अन्य राज्यों के बोर्ड में ऊहापोह की स्थिति बनी हुई है। इसी बीच बारहवीं की परीक्षा को लेकर खींचतान शुरू हो गई है। सीबीएसई की बारहवीं परीक्षा निरस्त करने को लेकर कुछ दिन पहले सुप्रीम कोर्ट में एक याचिका दायर हुई थी। इसके विरोध में केरल के एक शिक्षक ने सुप्रीम कोर्ट में ये कहते हुए इंटरवेंशन एप्लीकेशन लगाई है कि बारहवीं की परीक्षा निरस्त करना छात्र छात्राओं के साथ गलत होगा। अब आप देखिए जो है, ये है प्रयागराज से न्यूज़ इस संबंध में। अब तक देश भर के पंद्रह बोर्ड निरस्त कर चुके हैं दसवीं कक्षा की परीक्षा। ये खबर थी प्रयागराज से जो है, UP Board की HIGH SCHOOL परीक्षा को लेकर चर्चाएँ जारी हैं। उप मुख्यमंत्री और माध्यमिक शिक्षा मंत्री डॉक्टर दिनेश शर्मा जल्द बोर्ड के अधिकारियों के साथ तमाम पहलुओं पर चर्चा करके परीक्षा के संबंध में मुख्यमंत्री के पास प्रस्ताव भेजेंगे। इस बीच बोर्ड ने परीक्षा निरस्त करने के अलावा अन्य विकल्पों पर अपनी रिपोर्ट शासन को उपलब्ध करा दी है। अब मैं आपको लेटेस्ट स्थिति भी बता देता हूँ। तो ये खबर भी प्रयागराज से है। HIGH SCHOOL के विद्यार्थियों के नवीं के अंक भी मांगे गए। प्रयागराज से है। UP Board की ओर से 2021 की HIGH SCHOOL के विद्यार्थियों के छमाही एवं प्री बोर्ड परीक्षा के अंक मांगे जाने के बाद अब बोर्ड ने इनके नवीं के वार्षिक परीक्षा के अंक भी मांगे हैं। डीआईओएस को निर्देश, स्कूलों से 24 मई तक लिखित प्रोजेक्ट एवं प्रैक्टिकल परीक्षा के मार्क्स अपलोड कराएँ। तो 24 तारीख तक इसकी डेडलाइन रखी गई है। 24 मई तक कक्षा 9 के जो रिजल्ट्स हैं, रिटन, प्रोजेक्ट वर्क और प्रैक्टिकल, इनके मार्क्स अपलोड करने के आदेश जारी किए गए हैं और इसी के आधार पर HIGH SCHOOL के बच्चों को अगली कक्षाओं में प्रमोट किया जाएगा। तो इस तरह से ये अपडेट श्योर है कि HIGH SCHOOL की परीक्षाएँ भी निरस्त की जाएंगी। हालांकि अभी कोई ऑफिशियल आर्डर नहीं आया है, लेकिन बहुत जल्द आपके सामने 24 मई के बाद ऑफिशियल आदेश भी आ जाएगा। तो ये जानकारी अपने सभी साथियों को शेयर कर दीजिएगा। Okay, thank you.